Hello DA students, आज हम 36 कड ओपन स्कूल कक्साबारा हिंदी के पार एक के नोट्स पढ़ने वाले हैं, उसके बाद में पार दो, पार तीन, पार चार, इस परकार से हम कक्साबारा हिंदी के सभी पार्ठों के इंपोर्टेंट नोट्स पढ़ने वाले हैं, देखेगा सात्यों इन सभी पार्ठों के इंपोर्टेंट नोट्स हमने हमारे कोचिंग के विदार्थियों को लिखा दिये हैं, यदि आप इन नोट्स को पढ़कर बोर्ड का एक्जाम दोगे, तो डेफिनेटली आप बोर्ड के एक्जाम में बहत्री नंबर प्राप करने वाले हो, तो चलेगा स्टा आपको अपने मॉबाइल का लोग खोल देना है, उसके बाद में यहां से लोग खोल देते हैं, उसके बाद में आपके मॉबाइल में आप देखोगे, तो यहां पर इस प्रकार से आपको गूगल लिखा हुआ दिखाई देगा, इसके उपर आपको क्लिक करना है, तो यह मै पर क्लिक कर देना है उसके बाद में आपके सामने इस प्रकार से Most Exam लिखा होगा इसके उपर आपको क्लिक कर देना है तो यह मैंने क्लिक कर दिया उसके बाद में आपको थोड़ा स्क्रोल करना है और यहाँ पे आप देख सकते हूं लिखा है चत्यसकरड राजे ओपन अविब तो आपके समने इस परकार के एक page कूल दियागा यहाँ पे आप देख सकते हूं लिखावा है चत्यसकरड ओपन इसकोल की सभी अब यहां पे तो मैं कक्सा 12 के नोट्स देखने हैं हिंदी के तो इसके लिए यहां पे आप देख सकते हो यहां पे कक्सा 12 नोट्स है तो इसके सामने क्लिक लिक होए इसके उपर मैं क्लिक करता हूं क्लिक करने के बाद मैं आपको यहाँ पे स्क्रोल करके चले आना है यहाँ पे आप देख सकते हो कक्सा बारा यहाँ पे हिंदी के नोट्स है उसके बाद में यहां पर रसायन विज्ञान के है, जीव विज्ञान के है, बोतिक के है, इतियास के है, गणित के है, अर्दसास्तर के है यहां पर आपको सभी subject के notes मिल जाएंगे, यह notes जल्दी आपके upload कर दिये जाएंगे अब यहाँ पे आपको Hindi के Notes देखने हैं इसके लिए यहाँ पे इसके आगे जो क्लिक लिकव है इसके उपर आपको क्लिक कर जना है क्लिक करने के बाद मैं आप यहाँ पे देखोगे Hindi के Part 1 के Notes, Part 2 के Notes, Part 3 के Notes, Part 4 के Notes यहाँ पे मैं आपको Part 1 के Notes निकाल के बता रहा हूँ, तो यह पाट ही के, इसके सामने क्लिक क्लिक होए, इसके उपर मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद में इस परकार से आपके सामने यहाँ पे इंदी के नोट्स खुल जाएंगे, आई बात आपको समझ में, इस परकार से आप परिक्सा के समय, यहाँ पे सीधा नोट्स कोल कर सीधे नोट्स को आप पढ़ सकते हो, अब यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पे हम पहले पाट के सभी important प्रश्णों को यहाँ पर पढ़ लेते हैं, देखेगा सत्यों पहला important प्रश्ण है कवीता किसे कहते हैं, तो इस कवीता में किस तत्व की प्रधानता होती है यानि जो कवीता होती है उसमें किस तत्व की प्रधानता होती है इसके बारे में पूचेगे तो इस प्रशन का उत्तर है कवीता में भाव तत्व की प्रधानता होती है किस तत्व की प्रधानता होती है बाव तत्व की प्रधानता होती है क्या मोजूद होती है लयात्मक्ता मोजूद होती है चलेगा नेक्स चोथे प्रस्ण की तरह बढ़ते हैं तो देखेगा चोथा प्रस्ण है प्राचिन विद्वानोंने कविता की आत्मा किसको माना है यानि जो प्राचिन विद्वान है उन्होंने कविता की आत्मा कि लिख सकते हो, चलेगा अगले प्रशन की तरह बढ़ते हैं, तो देखेगा अगला हमारा पांचवा प्रशन है, कविता के परमुक दो अव्यों के नाम लिखे, थोड़ा दिखाई नहीं दे रहा है, चले अब ठीक कर लेते हैं, कविता के परमुक दो अव्यों के नाम लिखे तो इस प्रेशन का उतर है, कविता के परमुग दो अवियों के नाम निम ने लिखी थे, पहला है आपके बावपक्स और दूसरा आपके कलापक्स, कौन-कौन सा है, पहला आपके बावपक्स है और दूसरा आपके कलापक्स है, देखिए कैसा अभी तक भी आपने इस वीडि प्रत्यों को इंपोर्टेंट नोट्स लिखे वो इंपोर्टेंट नोट्स यहां पर आपको बिल्कूल फ्री में मिलने वाले तो चलेगा बढ़ते हैं नेक्ष्ट छठे प्रश्ण की तरब देखेगा छठा प्रश्ण है कवीता को पढ़ते समय किन-किन बातों का ध्यान के लिए कवीता का सवस्वर पाट किया जाना चीए यानि कवीता का जो आपके पाट किया जाता है उसमें आपको सवस्वर का विशेश ध्यान देना है उसी के माध्यम से आपको पाट किया जाना चीए चलेगा दूसरी विशेश ता है कोई भी कवीता पढ़ते समय अगर सं का मंबव हो तो कवीता के रच्चता यानी किसने कवीता की रचना की अर्थात कवीक का नाम संक्सिप में परिच्य भी प्राप्त कर लेना जीए यानि जिसने रचना किये उसका आपको समसित में परिचे भी प्राप्ट कर लेना चीए उसके बाद में तीशरी विशेशता है कवीता के कलापक्स को समझने के लिए बासा, चंद, अलंकार, आदी की पर्ष समाज होनी चीए उसके बार में लेक्ष चोथी विशेशता है कवीता पढ़ने का उद्धे से सिरफ सब्दों के अर्थ जान लेने तथा उसकी व्याख्या समझ लेने से नहीं होता है बलकि कवीता की सार्थक्ता तब होती है जब कवी के द्वारा व्यक्त भावनाओं तक पहुँच कर उसके द्वारा कही गई बातों को ग्रहन किया जए यानि सिरफ पूर सिरफ आपके कवीता को पढ़ लेना और उसकी व्याख्या करना ही आपके कवीता का उद्धे से नहीं होता है बलकि कवी के द्वारा जो आपके भावनाए व्यक्त की जाती है उन भावनाओं को समझना ही कवी किसे कहते हैं तो इस प्रश्न का उत्तर है किसी भी वस्तू के माध्यम से किसी अन्य वस्तू या घटना से समंदित बात कही जाने को प्रतीक कहते हैं यानि आपके किसी भी वस्तू के माध्यम से किसी और वस्तू के बारे में बात कही जाना ही आपके प्रतीक होता है आई बात आपको समझें, तो यही आपके पहले पार्ट के important प्रशन थे, इसके सिवाए आपको किसी और प्रशन को पढ़ने की जरुवत नहीं है, इसी मैंसे ही आपके board के exam में प्रशन पूछे जाएंगे, क्योंकि आपके किताब में बहुत सारा कचरा भर रखा होता है, वो साइड में जो आपको वीडियो दिखाई दे रहा है, उसके उपर किलिक करके आप दूसरे पार्ट के important प्रशन देख सकते हो, तो आज के इस वीडियो में इतना ही, thank you, take care.